तो हमने अपने प्रीवियस स्लाइड में देखा था कि हमारे पास एक सिचुएशन है कि हमारे पास higher order observable है, लेकिन हमारा HTTP कॉल हो नहीं रहा। और हम इसे समझने की कोशिश करेंगे कि हम ऐसा क्या करें तो HTTP कॉल होगा। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि observable लेजी होते हैं, उन्हें जब तक आप subscribe ना करो वो आपको डेटा एमिट करके नहीं देते हैं। तो यहाँ पे आप अगर नोटिस करें तो हमारे पास दो observables हैं, आउटर और इनर। तो अगर हम पहला observable को जब हम subscribe करेंगे, फर्स्ट observable को, तब जा करके वह क्या करेगा, वहां से वो ऑर्डर सिलेक्शन का आईडी को लिसन करना स्टार्ट करेगा और वहां से एक ऑर्डर आईडी वो एमिट करेगा subscribe के बाद। ठीक है, तो हमने ये subscribe फर्स्ट टाइम किया जहां की हमें आउटर observable से subscription हो गया, ऑर्डर आईडी वहां से निकल गई। ये ऑर्डर आईडी पाइप मेथड के थ्रू होते हुए ये मैप के अंदर जाएगी और हमें दूसरा जो हमारा कॉल है वह HTTP गेट कॉल है। लेकिन याद रखिए HTTP गेट कॉल ये सिंपल मेथड नहीं है, ये observable है। तो यह observable जो दूसरा observable है ये ऑटोमेटिकली नहीं होगा कॉल सर्वर को। ठीक है, तो ये ऑटोमेटिकली सर्वर को कॉल नहीं जाएगा। आप एक subscribe किए, आपका आईडी आ जाएगा यहाँ तक, लेकिन ये दूसरा कॉल नहीं जाएगा सर्वर को। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि ये एक observable है। तो यहाँ आपको दोबारा से subscribe करना पड़ेगा। आप जब दोबारा से subscribe करोगे तब जा करके यह सर्वर की ओर जाएगा। तो ये मैंने आपको हिंट दिया, आप इस पर गौर करें और आपको फिर बाद में मैं सोर्स कोड दिखाता हूँ। तो सोर्स कोड दिखा के मैं आपको समझाता हूँ कि दोबारा से अगर हम subscribe करेंगे तो जा करके क्या होगा कि सर्वर का कॉल होगा और वहां से एक ऑर्डर ऑब्जेक्ट आपको मिलेगी। फिर आप ऑर्डर ऑब्जेक्ट सर्वर से लाओगे और वो order object all the way ये आपके ऑर्डर डिटेल पेज पे जाएगा। तो ये रहा एक पोटेंशियल सॉल्यूशन। ये मैं बता नहीं रहा हूं कि ये प्रोडक्शन सॉल्यूशन है, आप इसको प्रोडक्शन में भी ऐसे यूज करें। This is a potential solution that you can try. And इसके द्वारा आपको मैं समझा रहा हूं कि इस तरह से हमें दो दो बार subscribe करना पड़ रहा है, तब जाके आपको ऑर्डर ऑब्जेक्ट मिलेगा। तो यह एक पोटेंशियल सॉल्यूशन है। तो यहाँ हमारे पास पहला एक subscription हुआ जो हमने इनर observable के साथ किया और दूसरा subscription हमने किया जो कि आउटर observable में किया। तो यहाँ पे हमने दो subscription किया। अगर इस तरह से आपके पास इनर observable बहुत सारे हैं तो आपको हर एक को subscribe करना होगा। यहाँ हमने सीखा कि आउटर और इनर observable का subscription किया जाता है, उसके बाद ही हमें डेटा बाहर मिलती है।